हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का लेक्चर वीडियो लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर हमने शुरुआत किया था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number 12, the muscular system and digestive system in humans. तो ह्यूमन बींग्स में किस प्रकार हमारे Muscular System, मसल्स काम करते हैं, Digestive System कैसे काम करता है, ये सभी चीज हम लोग को इस चैप्टर में पढ़ना है। तो इसका एक लेक्चर ऑलरेडी हमने लिया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है हमारा पहला लेक्चर जिसमें हमने टोटली Muscular System को अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि क्या होता है मसल्स, मसल्स के टाइप्स क्या होते हैं, हर चीज मैंने बताया, तो आप देख लेना जरूर से जाके लेक्चर नंबर 1। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है इस चैप्टर का, पूरी कोशिश करेंगे कि ये चैप्टर हमारा आज के दिन ही लेक्चर नंबर 2 में खत्म हो जाए। तो सबसे पहली बात हम लोग को पढ़ना क्या है इस पर्टिकुलर लेक्चर में, सबसे पहले चीज हमें पढ़ना है Digestive System. अब Digestive System मतलब क्या होता है? एक ऐसा चीज है जैसे कि आपको पता है, आप जो भी चीज खाते हो, खाना जब खाते हो या फिर आप पानी जब पीते हो या फिर कोई भी चीज जब आप, अ, खा रहे हो अपने माउथ के थ्रू, तो खाने के बाद क्या होता है, वो स्टमक में जाता है, ये हमें पता है। ये सबसे इतना बेसिक चीज तो आपको भी पता होगा, सातवीं में हो आप। तो स्टमक में जाने के बाद क्या होता है, उसका डाइजेशन होता है। डाइजेशन यानी कि वो खाना पच जाता है। खाना पचने के बाद क्या होता है कि हमें जो ताकत मिलनी होती है वहां से वो ताकत मिल जाती है और हम लोग अपना काम करते हैं। एंड जो भी वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो हम लोग क्या करते हैं, डेली सुबह सुबह उसको निकाल देते हैं जाके वॉशरूम में, जैसे कि आपको पता ही है। तो उसको बोलते हैं एक्सक्रीशन। तो डाइजेशन के बाद का प्रोसेस है, लेकिन उसको हम लोग डाइजेशन में ही गिनते हैं कि हम लोग अपना जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है हर दिन जो खाते हैं उसका वेस्ट प्रोडक्ट कचरा जो निकलता है उसको फेंक देते हैं, बाहर निकाल देते हैं। तो ये पूरा ओवरऑल प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, डाइजेशन बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? अब यहाँ पे बारीकी से पढ़ेंगे कि डाइजेशन इज नथिंग बट जब भी हम लोग फूड खा रहे हैं तो यहाँ पे जो सॉल्यूबल जो भी चीजें होती है, जो सॉल्यूशन जो भी चीज हम लोग के अंदर है, यानी कि हमारे पेट में अगर देखा जाए, there are various types of juices and acid which are present in our stomach, जो क्या करता है आपके खाने को सॉल्यूबल करता है, धीरे धीरे उसमें से वाइटल न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करता है, इंटेस्टाइन के थ्रू उसको भेजता है। तो ये सभी चीज कैसे होता है, क्या होता है, हर एक चीज बारीकी से डिटेल में बताऊंगा, तो आपको ध्यान से वीडियो को एंड तक जरूर से देखना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन होने वाला है। तो सबसे पहली बात थोड़ा सा Digestive System के बारे में बात कर ले। तो हमारा जो Digestive System होता है, it consist of alimentary canal. What do you mean by alimentary canal? ये एक पाइपलाइन का स्ट्रक्चर है। जैसे कि आपको पता है कि हमारे बॉडी में ना एक पाइप है। अब वो पाइप क्या है मैं आपको बताऊंगा तो आप शॉक हो जाओगे। क्या है, हमारा माउथ ओपनिंग है एक, ये माउथ ओपनिंग है, यहां से सीधा जा रहा है, ये गले के थ्रू अंदर स्टमक में जा रहा है, स्टमक के बाद वो स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, फिर हमारा जो एनस होता है पीछे की तरफ, वो एनस के थ्रू वो बाहर निकल जाता है। ठीक है, तो यानी कि एक पूरा का पूरा एक पाइपलाइन स्ट्रक्चर है। जैसे आप पानी मारते हो तो पाइप के है, वैसे हमारे बॉडी के अंदर भी एक पाइप है, वही पाइप को हम लोग बोलते हैं दोस्तों एलिमेंट्री कैनाल। और इसका जो लेंथ की अगर मैं बात करूं पूरे बॉडी के अंदर, एक एडल्ट अगर ह्यूमन है, यानी कि एक बड़ा, मेरे जैसा एक बड़ा इंसान है 18 साल के ऊपर वाला, तो एक एडल्ट एलिमेंट्री कैनाल जो होता है Digestive System के अंदर वो लगभग 9 मीटर का हो सकता है। तो आप सोचो 9 मीटर कितना बड़ा होता है। 9 मीटर मतलब बहुत बड़ा हो गया ना, 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है, तो 9 मीटर यानी कि कितना हो गया, 900 सेंटीमीटर बड़ा हमारे माउथ से लेके यहां तक होता है। लेकिन आप मेजर करोगे टेप से लेके, एक कोई टेप ले लो, स्केल ले लो, यहां से मेजर करोगे तो लगभग आपका 40-50 सेंटीमीटर ही आएगा। तो ये 900 सेंटीमीटर किधर है? आपके बॉडी के अंदर है वो 900 सेंटीमीटर घूम घूम के कैसे ना कैसे गया है। वो सभी चीज़ प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगा, ध्यान से देखना। इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि आज का ये जो वीडियो है ना, हर चीज़ ताला का चाबी खोल देगा, आपका कंसेप्ट इतना स्ट्रॉन्ग कर लेगा, बाकी के कंपैरिजन में आप बहुत आगे निकल जाओगे। तो याद रखना। तो एलिमेंट्री कैनाल के बारे में बात कर लिया, और इसमें कौन कौन से ऑर्गन होते हैं थोड़ा सा जिक्र करूंगा। सबसे पहले आपका माउथ होता है। माउथ के बाद ये जो हिस्सा है आपका, इसको बोलते हैं, सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख के भी दिखा दूंगा आप लोग के लिए। सबसे पहले स्टार्ट होता है आपका जो भी एलिमेंट्री कैनाल जो होता है वो स्टार्ट होता है आपके माउथ से, ठीक है ना, माउथ से चालू होता है। माउथ के बाद आप देखोगे, माउथ के बाद आता है हमारा फैरिंग्स, ठीक है ना। फैरिंग्स क्या होता है? ये ऊपर का पार्ट, ये गले का जो ऊपर का पार्ट है इसको हम लोग बोलते हैं फैरिंग्स, ठीक है ना, फैरिंग्स, ठीक है। फैरिंग्स के बाद आता है आपका लैरिंग्स। लैरिंग्स क्या होता है? ये भी सेम फैरिंग्स जैसा ही होता है, लेकिन ये जो नीचे का पोर्शन आपको दिख रहा है ये वाला, ये जो है ना जहां से आपका आवाज निकलता है, मैं बताऊंगा ये भी चीज, ठीक है। तो लैरिंग्स, लैरिंग्स के बाद सीधा जाता है हमारा इसोफेगस, यानी कि फूड पाइप, ठीक है ना, एक फूड पाइप होता है। ये जो है आपका विंड पाइप है, ये जो आगे दिख रहा है ये हवा का पाइप है जिससे आप ऑक्सीजन लेते हो, और उसके पीछे जस्ट है फूड पाइप। तो हम Digestive system की बात करेंगे तो हम लोग विंड पाइप से, विंड पाइप की चर्चा नहीं करेंगे, वो तो अलग चीज हो गया, लेकिन हम बात करेंगे फूड पाइप की जो कि इसके पीछे सिचुएटेड है। तो लैरिंग्स के बाद आता है आपका इसोफेगस, या फिर फूड पाइप लिख देता हूं मैं, बेस्ट रहेगा फूड पाइप। उसके बाद आता है आपका स्टमक, ठीक है ना, स्टमक आएगा। स्टमक के बाद कहां जाएगा? जो भी खाना रहेगा स्टमक के बाद जाएगा किसमें, आपके किसमें जाएगा? सबसे पहले जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में, यस, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन के बाद जाता है दोस्तों वो लार्ज इंटेस्टाइन में, ठीक है, एंड लास्ट में कहां चले जाएगा? लार्ज इंटेस्टाइन उसको बाहर निकाल देता है एनस के थ्रू, और जो भी कचरा रहेगा वो बाहर, बॉडी के बाहर सुबह सुबह डेली हम लोग निकाल देते हैं वॉशरूम में, तो दैट इज द कचरा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये आपका प्रोसेस तो समझ में आ गया होगा कि कौन-कौन से ऑर्गन्स होते हैं यहाँ पे। ये ऑर्गन्स मैंने बता दिया कैसे होता है एलिमेंट्री कैनाल, और ये पूरा माउथ से लेके एनस तक का जो पूरा पाइप होता है ना, इसी को एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। और ये कितना होता है? 900 सेंटीमीटर, यानी कि 9 मीटर के बराबर होता है। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और ये जितने भी ऑर्गन्स होते हैं ये सिस्टमैटिक तरीके से काम करते हैं, यानी कि माउथ अपना काम करेगा, माउथ के बाद अपना काम करेगा, फैरिंग्स करेगा, फैरिंग्स के बाद लैरिंग्स करेगा, पाइप करेगा, फूड पाइप इसोफेगस बोल लो, स्टमक करेगा अपना काम, स्मॉल इंटेस्टाइन करेगा, फिर लार्ज इंटेस्टाइन करेगा, फिर एनस करेगा। हर लोग सिस्टमैटिकली अपना काम करते हैं। तो ये कैसे काम करते हैं ये मैं शुरुआत करने जा रहा हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारे माउथ की, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे माउथ। अब माउथ की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं मार्कर चेंज कर लेता हूं आप लोग के लिए, ठीक है। तो माउथ की अगर हम बात करें, सॉरी, ओके, तो माउथ की हम लोग बात करें दोस्तों, तो माउथ क्या होता है? हमारा मुंह आपको नजर आ रहा होगा, आपको पता ही अपने पास तो आप सबके पास अपना अपना मुंह होता ही है जरूर, ठीक है। तो ये जो माउथ होता है दोस्तों, ये माउथ का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है खाने के मामले में, अगर मुझे आपको बताना है तो माउथ इज अ ओपनिंग। अगर माउथ नहीं होता तो आप खाना डालते कहां पे, सर में डालते, कहां डालते? तो एक जोक की बात है, लेकिन माउथ जो है आपका एक ओपनिंग प्रोवाइड करता है। तो mouth is nothing but opening जहां से आप अपना खाना जो है उसके अंदर डाल सकते हो, यानी कि इंटेक जो होता है फूड का, खाना अंदर लेना, ये माउथ के थ्रू होता है। लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज माउथ के अंदर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं तीथ। तो ये तीथ सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। क्यों दोस्तों? क्योंकि आप खाना जो है डायरेक्टली निगल नहीं सकते। जैसे बाकी जानवर क्या होता है, सांप वीप जो होता है वो डायरेक्टली अपना चूहा मारा, चूहा सीधा निकल गया। अजगर जैसे कि आपको पता है वो डायरेक्ट निकल जाता है, चबाता वाता नहीं है क्योंकि उसके बाद दांत नहीं होते हैं, दांत खाली वो डसने के लिए होते हैं, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे जो ह्यूमंस की बात करूं, कुछ एनिमल्स की बात करूं, यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉपर तीथ होता है। क्यों होता है? क्योंकि हम लोग को खाने को चबाना पड़ता है, क्योंकि हमारा जो Digestive system जो है, पेट जो है हमारा, वो इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है कि वो डायरेक्टली अगर खाना उसके पास आया तो वो डायरेक्टली उसको एब्जॉर्ब कर लेगा और डाइजेस्ट कर पाएगा, वो इतना स्ट्रांग नहीं है। और सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि हमारा गला का जो ओपनिंग है, ये जो फेरिंग्स है ना, फेरिंग्स और लैरिंग्स का जो ओपनिंग है ना, यहाँ पे जो हम लोग निगलते हैं उसको, वो बहुत ही पतला है, बहुत ही बारीक है। तो उतना मोटा अगर आप फूड एक ही बार खाओगे, लेट सपोज आपने प-, प-, दस पंद्रह बिस्किट अपने मुंह में ले लो और उसको बिना चबा के खाने की कोशिश करो, आप खा पाओगे या नहीं खा पाओगे, उसको चबाना बहुत जरूरी है। तो जो चबाने का जो काम करता है वो तीत करता है, एज यू ऑल नो। अब तीत भी शेप्स होते हैं, तीत के भी बहुत सारे वैरायटीज होते हैं, हर एक का एक अपना अपना फंक्शन है। तो सबसे इंपॉर्टेंटली मैं बात करूंगा तीत के बारे में। तो तीत क्या करता है? चबाने का काम करता है, that is the churning of food, chewing of food is no, वो कौन करता है? हमारा तीत करता है, ठीक है। ये आपको समझ गया। लेकिन तीत के भी टाइप होते हैं, तो सबसे पहले बताऊंगा there are four types of teeth. ये शायद आपको नहीं पता होगा, ये मैं आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं। नाम सबसे पहले लिख देता हूं और ये नाम के बाद उसको मैं एक्सप्लेन करता हूं प्रॉपर तरीके से। सबसे पहला होता है इंसीजर, ठीक है, एक होता है इंसीजर, दूसरा होता है कनाइन, ठीक है, उसके बाद जो होता है वो होता है प्री मोलार, एंड उसके बाद जो होता है वो होता है मोलार, ठीक है ना। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, Incisor, canine, pre molar and molar, ये आपको याद रखना है, हमेशा एग्जाम में पूछ सकता है। अब, uh, what do you mean by incisor? सबसे पहले इंसीजर की बात करूं तो ये सामने वाले दांत आपको दिख रहे हैं, मेरा दांत थोड़ा सा टूटा हुआ है, uh, मतलब साइड में थोड़ा सा ट्विस्टेड है, तो उसको निग्लेक्ट करना, लेकिन आप अपना दांत आईने में देख सकते हो। तो सामने के जो दांत होते हैं, दिख रहा है, सामने के जो दांत होते हैं दोस्तों, उसको हम लोग बोलते हैं इंसीजर। सामने के जो बड़े बड़े दांत होते हैं, एक दो तीन चार, नीचे के एक दो तीन चार, ये क्या होता है? इंसीजर होता है। उसके बाद बात करें कैनाइन की, तो कैनाइन क्या होता है? धारदार दांत, जो टाइगर और लायन में ऐसा निकला हुआ रहता है ना, ये वाला दिख रहा है, दिख रहा है, दिख रहा है ये वाला, तो ये वाले दांत को हम लोग बोलते हैं कनाइन। उसके बाद होता है प्री मोलार। प्री मोलार का मतलब क्या होता है दोस्तों, जो जस्ट कैनाइन के बाजू में जो दांत है, कैनाइन है, ये हमारा हो गया इंसीजर, उसके बाजू में कैनाइन, कैनाइन के पीछे आप जाओगे तो वो जो दांत दिख रहा है आपको वो प्री मोलार होता है, और सबसे लास्ट में जो बड़े बड़े दांत होते हैं वो होता है हमारा मोलार। तो इस तरीके से अरेंज होते हैं। और नॉर्मल एडल्ट में आपको पता ही है टोटल दांत कितने होते हैं, हमारे एडल्ट में बत्तीस दांत होते हैं, सोलह ऊपर सोलह नीचे, तो बत्तीस दांत ऐसे प्रेजेंट होते हैं। और आप जब हायर स्टैंडर्ड में जाओगे तो आपको डेंटल फॉर्मूला पढ़ना पड़ता है कि कौन से कितने दांत होते हैं, वो सब अभी नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि आपको सर के ऊपर से जाएगा, पढ़ा सकता हूं लेकिन आपको अभी नहीं पढ़ना है, बेसिक चीज़ है वो ध्यान रखना है। अभी आप बहुत छोटे हो, सेवन स्टैंडर्ड में हो, लेकिन जैसे आप एट नाइन टेंथ इलेवंथ में जाओगे आपको बहुत सारी नई नई चीजें भी सीखने मिलेगी, ठीक है। तो ये तो बात हो गई दांत की, अपना अपना काम है इसका। और साथ ही में आपको पता है कि माउथ के अंदर एक और चीज प्रेजेंट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स। यहाँ पे मैं लिख दूं, माउथ के अंदर एक होता है सलाइवरी ग्लैंड्स। अब सलाइवरी ग्लैंड्स का क्या है, सबसे पहले आपने चीज नोटिस किया होगा कि हमारे मुंह के अंदर ना एक ऑटोमेटिकली लिक्विड बाहर आता है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, सलाइवा। सलाइवा लार जो होता है या फिर हम लोग थूक बोलते हैं, वो कहां से आता है? अपने मुंह के अंदर अपने आप निकलता है, क्योंकि हमारे मुंह के अंदर ये साइड और ये साइड अंदर की तरफ से एक सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट है। एक समझ लो एक तरीके से मटका है छोटा सा, जो कि अपना जूस को बाहर निकालता है। और उसके लिए जूस क्या है, वो जो थूक हमारे मुंह में आता है ना, जो गीलापन जो नमीपन आता है, जो सलाइवा आता है, वो वहीं से आता है। और ये क्यों इंपॉर्टेंट है सलाइवरी ग्लैंड्स में से सलाइवा का निकलना, क्योंकि जो भी हम लोग चबाते हैं, अब चबाने के लिए यहाँ पे क्या चाहिए, लिक्विड चाहिए, ताकि वो अच्छे से मॉइस्ट हो सके, गीला हो सके और अच्छे से वो छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट हो सके। इसके लिए वहां से सलाइवा निकलता है। हमारा नेचर ने हमको इस तरह बनाया, भगवान ने हमें इस तरह बनाया है कि हम लोग हर चीज कर सके। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज हो गया पहला माउथ का, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड्स के हेल्प से होता है, वो चबा लेता है। अब चबाने के बाद कहां भेजेगा, निगलेगा उसको। तो हम निगलते जब ही है तो हमारा सबसे पहला जो ऑर्गन था माउथ, तो हमने पढ़ लिया। उसके बाद हम लोग का आएगा फैरिंग्स या फिर थ्रोट, ठीक है ना। उसके बाद क्या आएगा, फैरिंग्स आएगा, ठीक है। यहाँ पे मैं हर चीज लिख नहीं सकता तो आपको यहाँ से डायरेक्टली ओरली बता दूंगा, तो आप ध्यान से सुन लेना, ठीक है। तो माउथ हो गया, माउथ के बाद आ रहा है फैरिंग्स। तो फैरिंग्स क्या करता है दोस्तों, जब भी हम लोग निगलते हैं with the help of tongue, tongue tongue हमको हेल्प करता है पुश करने के लिए। जो भी आप खाना रहता है तो हम लोग अपना जो जीभ होता है वो अपना ऊपर का जो पार्ट होता है ना उस पर टच होता है। देखो आप थूक, अगर आपके मन में थूक होगा मतलब इसके मुंह के अंदर, तो आप निगल की कोशिश करो या फिर पानी एक घुट पी के देखो तो कैसा जीभ हमारा टच होता है ताकि वो पुश कर सके और खाने को पीछे ढकेल सके और हमारा खाना जो है फैरिंग्स तक पहुंच सके और यहां से वो निकलना शुरू होगा। तो फैरिंग्स से खाना नीचे जाएगा, फिर लैरिंग्स के पास आएगा। अब लैरिंग्स क्या होता है, एक ऐसा ऑर्गन होता है जहां पे अगर मैं बात करूं कि हमारा ना वोकल कॉर्ड प्रेजेंट होता है। ये आपके Digestive system से लेना देना नहीं है, लेकिन मैंने जानबूझ के लिख रखा है कि आपको मैं बता सकूं अभी से। तो लैरिंग्स क्या होता है, यहाँ पे आपके वोकल कॉर्ड्स प्रेजेंट होते हैं और जहां से आपका आवाज निकलता है, साउंड बॉक्स जिसको बोलते हैं ना, तो आपकी आवाज जो है वो यहीं से आ रही है, ठीक है, साउंड बॉक्स से आ रही है, ये चीज याद रखना है। लैरिंग्स के बाद आता है फूड पाइप। तो फूड पाइप क्या होता है, आपका एक नली होती है पाइप जैसी जो कि सीधा स्टमक को कनेक्ट करती है। तो आपका फैरिंग से जो खाना गया सीधा, ये वाला नहीं, इसके पीछे जस्ट एक पाइप जैसा सिचुएटेड रहता है, जस्ट वो हमारे स्टमक के अंदर चला जाएगा। अब स्टमक के अंदर फूड पहुंच गया तो स्टमक के अंदर क्या प्रेजेंट रहता है, बहुत से अलग अलग टाइप के क्या प्रेजेंट होते हैं, एक तरीके से जूसेस प्रेजेंट होते हैं। और वो जूस कौन कौन से होते हैं, यहाँ पे मैं अगर लिख के दिखाऊं आपको, सबसे पहले एचसीएल प्रेजेंट होता है, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है वो प्रेजेंट होता है, एचसीएल, ठीक है ना, एचसीएल प्रेजेंट होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। फिर बहुत सारे एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं जो कि आपके खाना जो पहुंचता है, जो चबा चबा के आप खाना जो पहुंचाते हो ना स्टमक के पास, उसको वो गला देता है, पूरा सा डिकम्पोज कर देता है, गला देता है। एंड फिर स्टमक के पास से जाता है वो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में। अब खाना पूरा गल गया, स्टमक के अंदर लिक्विड बन गया, यानी कि जो आप खाना सॉलिड फूड, यानी कि आपने समोसा अगर खाया होगा तो पूरा वो चबा चबा के एकदम नरम बना देगा एंड स्टमक में भेजने के बाद वो पूरा पानी जैसा बना देगा एंड पानी जैसा चीज जाएगा हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में। सबसे पहला जो इंटेस्टाइन आता है स्मॉल इंटेस्टाइन। अब स्मॉल इंटेस्टाइन में जैसे ही जाता है तो स्मॉल इंटेस्टाइन क्या करता है, उसके अंदर छोटे छोटे विलाइस होते हैं। यानी कि विलाइस क्या होता है मैं आपको बताऊं अगर डायग्राम को ड्रॉ करके कि लेट सपोज आपका समझ लो ये इंटेस्टाइन है, ये पाइप है, ये पाइप है इंटेस्टाइन का, तो उसके अंदर ना ऐसे छोटे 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 हेयर्स प्रेजेंट होते हैं दोनों साइड से, उसको बोलते हैं हम लोग दोस्तों विलाई। ये अभी मैं आपको मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ठीक है, विलाई प्रेजेंट होते हैं। और ये जो विलाई जो प्रेजेंट होते हैं दोस्तों, ये क्या करता है, एब्जॉर्प्शन करने को काम आता है। यानी कि अगर जो फूड पार्टिकल समझ लो इसके अंदर प्रेजेंट है, ये जो फूड पार्टिकल्स है, तो फूड पार्टिकल्स जो लिक्विड फॉर्म में था उसके अंदर से जो भी न्यूट्रिएंट्स होता है, न्यूट्रिएंट्स क्या होता है हमारा कार्बोहाइड्रेट और आपका हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, और साथ ही में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स हो गया, फैट्स हो गया, ठीक है ना। ये सभी चीज जो इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, फैट्स, विटामिन्स, ये सभी चीज वहां से वो एब्जॉर्ब करता है और एब्जॉर्ब करने के बाद किसमें भेज देता है, ब्लड में भेज देता है, और ब्लड हमारा सर्कुलेट होता है और अलग-अलग सेल्स तक पहुंचाता है। वो तो बात की बात है, सर्कुलेशन में पढ़ेंगे। लेकिन हमारा डाइजेशन कैसा हुआ, स्टमक के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में आया। स्मॉल इंटेस्टाइन ने क्या किया, वो विलाई के हेल्प से वो उसमें से जो भी न्यूट्रिएंट्स थे, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, जिससे हमें एनर्जी मिलती है, वो एब्जॉर्ब कर लिया। और जो एब्जॉर्ब करने के बाद जो बचा कुचा कचरा बच गया उसको भेज दिया लार्ज इंटेस्टाइन में। अब लार्ज इंटेस्टाइन क्या करेगा, बड़ा वाला लार्ज इंटेस्टाइन आता है, तो वो भी क्या करेगा, उसमें से भी कुछ बचा कुचा अगर कुछ चीज है जो एब्जॉर्ब हो सकता है उसको भी एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा। तो लार्ज इंटेस्टाइन जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ पानी और नमक यानी सॉल्ट्स, मिनरल्स एंड वाटर को ही एब्जॉर्ब कर पाता है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारी चीज तो इसने स्मॉल इंटेस्टाइन ने एब्जॉर्ब कर लिया था। तो स्मॉल लार्ज इंटेस्टाइन क्या करेगा, जो बचा कुचा पानी है उसको भी एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि बॉडी हमारी हाइड्रेटेड रहनी चाहिए, पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। तो सॉल्ट्स, मिनरल्स को एब्जॉर्ब करके एंड पूरा का पूरा जो एकदम सूखा कचरा होता है वो उसको भेज देता है लास्ट पार्ट तक, लार्ज इंटेस्टाइन के लास्ट पार्ट रेक्टम जिसको बोलते हैं, रेक्टम के पास भेज के, और उसके बाद लास्ट में भेज देता है एनस के पास। और यहाँ पे एनस क्या करता है, जब भी हमें प्रेशर महसूस होता है कि अभी हमारा जो रेक्टम है यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन का जो आखिरी वाला पार्ट होता है रेक्टम, वहां पे जो आपका वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो जमा हो जाता है। एंड सुबह सुबह जब भी आपको प्रेशर महसूस होता है आप उसको एनस के थ्रू, ओपनिंग के थ्रू बाहर निकाल जाते हैं। यानी कि ऊपर का ओपनिंग हो गया आपका माउथ जहां से आप खाना ले रहे हो, और बाहर का ओपनिंग हो गया एनस जहां से आप खाना यानी कि जो आपका कचरा है उसको निकाल देते हैं। और ये पूरा ओवरऑल जो प्रोसेस था दोस्तों, इसी को हम लोग बोलते हैं हमारा Digestive system. क्लियर है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे से एक एक चीज बारीकी से मैंने आपको प्रॉपरली एक्सप्लेन करने की कोशिश की है एंड पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। क्लियर है दोस्तों? अब इसके अलावा और दो चीज हमें पढ़ना है दोस्तों। ये तो आपका पूरा का पूरा Digestive system मैंने बता दिया, लेकिन Digestive system के अंदर और दो चीज है यहाँ पे जो मैंने आपको नहीं बताया, जो कि आपका हेल्प करता है खाने को पचाने के लिए, जो कि है फंक्शन ऑफ ग्लैंड्स। तो ग्लैंड्स के फंक्शन क्या-क्या होते हैं ये भी हम लोग थोड़ा सा आपको बताऊंगा, यहाँ पे आप ध्यान से सुन लो, फिर हम लोग आज का लेक्चर स्टॉप कर देंगे ना, हमारा ये चैप्टर भी टोटली कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो ध्यान से सुन लो। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है हमारे बॉडी में ना बहुत सारे अलग-अलग टाइप के ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। अब ग्लैंड्स क्या होता है ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है कि ग्लैंड्स जैसे कि आपको पता है एक तरीके से पोटली बोल लो, एक छोटा सा पोटली हो गया, एक मटका हो गया जिसमें जूस भरा होता है, वो आपको हेल्प करता है अलग-अलग चीजें करने में। तो एक चीज तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया सलाइवा के बारे में। तो सलाइवा जैसे मैंने बोला कि सलाइवरी ग्लैंड्स जो होता है, सलाइवरी ग्लैंड्स ये सबसे पहला जो ग्लैंड्स है हमारा, सलाइवरी ग्लैंड्स क्या सिक्रीट करता है, सलाइवा सिक्रीट करता है, जिसके वजह से आपका जो खाना है वो क्या बनता है, मॉइस्ट बन पाता है, यानी कि एक तरीके से, अ, गीला बन पाता है, जिसके हेल्प से आप उसको निगल पाते हो और उसको भेज पाते हो कहां पे, फेरिंग्स के थ्रू स्टमक के अंदर भेज पाते हो। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट एक तरीके से आप बोल सकते हो। तो कहां पे प्रेजेंट रहता है हमारा सलाइवरी ग्लैंड्स, हमारे माउथ के यहाँ पे प्रेजेंट रहता है, उसमें से सलाइवा जो है निकलता है। और बात करें ये काम करता है स्टार्च को मैल्टोज में कन्वर्ट करता है। तो ये तो हम लोग साइंटिफिक तरीके से बोलते हैं कि स्टार्च को मैल्टोज में कन्वर्ट कर सकता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो च्यू जब करते हैं हम लोग खाने को चबाते हैं तो उसको गीला करने के लिए, मॉइस्टन करने के लिए वो हेल्प होता है। तो सबसे पहला हो गया हमारा ग्लैंड, सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है ना, ये सबसे पहला ग्लैंड हो गया। सेकंड ग्लैंड की अगर हम बात करें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, जो कि होता है दोस्तों लीवर।
अब लीवर सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड माना जाता है, पूरे के पूरे ह्यूमन बॉडी के अंदर सबसे लार्जेस्ट, सबसे बड़ा जो ग्लैंड है उसको लीवर माना जाता है। और लीवर में से जो जूस निकलता है, जैसे सलाइवरी ग्लैंड में से सलाइवा निकलता था, वैसे लीवर में से जो जूस निकलता है उसको बोलते हैं बाइल जूस। अब ये बाइल जूस क्या करता है, कभी-कभी देखो ऐसा होता है कि हमने बहुत स्पाइसी फूड खाया रहता है तो हमारे स्टमक में ना जलन होने लगता है। तो क्या करता है, जब स्टमक जब जलेगा तो वो लिक्विड बना देगा, तो लिक्विड किसके पास भेजता है, वो हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन के पास भेजता है, ताकि स्मॉल इंटेस्टाइन उसको उसमें से न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर पाए। लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन के पास अगर वो जलने वाला चीज जब जाएगा तो हमारा अतड़िया जो होती है स्मॉल इंटेस्टाइन वो जलने लगेगी। तो उसको डिकम्पोज करने के लिए या फिर उसको नॉर्मल बनाने के लिए, न्यूट्रलाइज करने के लिए जो बाइल जूस है ना वो लीवर भेज देता है स्मॉल इंटेस्टाइन के पास। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के पास जो एसिड वाला चीज जो हमने खाया था वो अगर था तो बाइल क्या होता है, एक तरीके से बेस होता है, यानी कि न्यूट्रल करने वाला एक उपाय होता है कि हमको पता है कि एसिड के ऊपर जब बेस डाल देंगे हम लोग तो वो नॉर्मल हो जाता है, न्यूट्रल हो जाता है। तो हमने हमारे अंदर हमने स्पाइसी फूड खाया था, एसिड था हमारे स्टमक के अंदर, इंटेस्टाइन के अंदर, तो बाइल ने क्या किया, लीवर ने क्या किया, बाइल जूस भेज दिया। अब बाइल और जो एसिड था दोनों मिल जाएंगे और न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो जाएगा वहां पे और न्यूट्रल बन जाएंगे और हमको जलन नहीं होगी। तो इसके लिए ये बाइल बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि फूड को तो बेसिक बनाता ही है, फूड को अल्कलाइन बनाता है, लेकिन इसके अलावा फैट को इमल्सिफाई करता है, यानी कि फैट जो होते हैं, जो आपके बड़े-बड़े फैट्स होते हैं, यानी कि आपने कुछ फैटी चीज खाया तो उसको ब्रेक डाउन करने में, इमल्सिफाई करने के लिए, एक तरीके से सिंपल करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए ये बाइल जूस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थर्ड हम लोग बात करेंगे एक और टाइप का जो हमारा ग्लैंड्स होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है, जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों पैनक्रियास। ठीक है, तो पैनक्रियास भी एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्लैंड होता है और पैनक्रियास में से जो जूस निकलता है दोस्तों उसको हम लोग बोलते हैं पैनक्रियाटिक जूस। क्या बोलते हैं? पैनक्रियाटिक जूस बोलते हैं। अब इसका मेन फंक्शन क्या है, पहली बात कहां पे सिचुएटेड होता है पैनक्रियाटिक जूस? हमारे स्टमक के जस्ट बाजू में आप देखोगे तो पैनक्रिया, पैनक्रियास जो है प्रेजेंट होता है और उसमें से निकलता है पैनक्रियाटिक जूस। अब इसका रोल क्या है, इंपॉर्टेंट क्यों है ये? क्योंकि दोस्तों हमको पता है कि हम शुगर खाते हैं, हम मीठा चीज खाते हैं, कोई भी चीज में शुगर होता है, चाहे हम फ्रूट्स खाएं तो नेचुरल शुगर मिलता है, हम आर्टिफिशियल शुगर भी खाते हैं तो हम बहुत सारा शुगर खाते हैं। तो हमारे बॉडी में जब बहुत ज्यादा शुगर हो जाता है तो हमें एक बीमारी लग जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं डायबिटीज। तो वो ना हो और शुगर लेवल मेंटेन रहे, इसके लिए हमारा जो एक ऑर्गन है, ग्लैंड है, जिसका नाम है पैनक्रियास, वो निकालता है पैनक्रियाटिक जूस। और ये पैनक्रियाटिक जूस क्या करता है, शुगर लेवल को कंट्रोल करता है। क्या करता है, हमारा जो शुगर लेवल है उसको कंट्रोल करता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, जो लोग बहुत ज्यादा शुगर खा लेते हैं या फिर उनके बॉडी में कुछ प्रॉब्लम हो जाता है, हार्मोनल डिसबैलेंस हो जाता है, तो उनका शुगर लेवल बहुत बढ़ जाता है। तो ये जो शुगर लेवल जो कंट्रोल करता है पैनक्रियाटिक जूस, वो कम बनता है। हमारे बॉडी में पैनक्रियाटिक जूस जो होता है वो कम बनता है, जिसके वजह से वो कंट्रोल नहीं कर पाता है शुगर के लेवल को। इसके लिए हम लोग को जब डॉक्टर के पास जाते हैं, डायबिटीज जब होता है, तो डॉक्टर हमें पैनक्रियास, सॉरी, इंसुलिन का शॉट देता है, ठीक है ना। ये जो पैनक्रियाटिक जूस होता है ना, इसको हम लोग इंसुलिन भी बोलते हैं, जो हार्मोन होता है, ठीक है ना, एक इंसुलिन नाम का होता है, ये आपने सुना भी होगा। आप लोग में से बहुत सारे पेरेंट्स को अगर हुआ रहेगा तो आप उनसे पूछ सकते हो कि इंसुलिन के इंजेक्शन दिए जाते हैं और ये इंसुलिन क्या करता है, शुगर लेवल को मेंटेन करता है, जो कि ये पैनक्रियाटिक जूस में प्रेजेंट होता है। तो और भी बहुत सारी चीजें होती है, ठीक है ना। पैनक्रियाटिक में पैनक्रियाटिक जूस जो आपका कन्वर्ट करता है शुगर लेवल को बैलेंस करता है। फिर उसके अलावा ट्रिप्सिन जो होता है वो आपके प्रोटीन को कन्वर्ट करता है अमाइनो एसिड में। फिर लिपेज होता है वो फैट्स को फैटी एसिड्स में कन्वर्ट करता है। और अमाइलेज जो होता है वो क्या करता है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स को सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में कन्वर्ट करता है। ठीक है दोस्तों, यही था हमारा ग्लैंड्स। एंड एक last but not the least यहाँ पे बात कर लेंगे स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में, जो कि हमने ऑलरेडी किया हुआ है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है कि आपको पता है मैंने विलाय बताया, ठीक है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर भी इंटेस्टाइनल जूस होता है, यानी कि इंटेस्टाइन के पास भी खुद का जूस है जो कि क्या करता है, आपके प्रोटीन को सिंपल बनाता है, यानी अमाइनो एसिड्स में कन्वर्ट करता है, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट को सिंपल कार्बोहाइड्रेट यानी कि ग्लूकोज में बनाता है, एंड साथ ही में फैटी एसिड्स को यहाँ पे ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करता है दोस्तों। तो ये सभी चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंटली समझ में आ गया होगा। तो यही थे हमारे टाइप ऑफ ग्लैंड्स जो कि हमारे इस Digestive System में प्रेजेंट होते हैं और इसका अलग अलग फंक्शन है। तो पूरी उम्मीद करता हूं कि आपको हर एक चीज बहुत ही अच्छे से डिटेल में समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही। आज होता है हमारा फाइनली ये जो चैप्टर है जिसका नाम है digestive system and muscular system in human, ये चीज हमारा खत्म होता है। तो फर्स्ट लेक्चर में हमने Muscular System पूरा देख लिया, सेकंड लेक्चर जो आज था हमने पूरा Digestive System देख लिया, ईच एंड एवरी चीज मैंने आपको बताया। तो पूरी उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया है। तो कैसा लगा है हमारा ये आज का lecture video एंड ये पूरा चैप्टर आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा और अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों, यूजफुल लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ। बहुत ही मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है बहुत ही ज्यादा मेहनत कर रहा हूँ आप लोग के लिए कि दोबारा आपको वीडियोस बना बना के दे सकूं। तो प्लीज फटाफट से सपोर्ट कीजिए दोस्तों, सपोर्ट की बहुत ज्यादा जरूरत है। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट शेयर करो। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.